हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप Driving licence ऑनलाइन करते समय अगर आप पेमेंट करते हैं और पेमेंट करने के बाद एक्सेस डिनाइड लिख देता है तो आपको क्या करना होगा, इस video में आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड, बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं कि हमारा पेमेंट फंस गया, मतलब हमा, हमारा एक हज़ार रुपये कट गया, अब यहाँ पे सक्सेसफुल नहीं लिखा, एक्सेस डिनाइड लिख दिया, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो इस video में आपको बताऊँगा कि आपका पैसा कैसे बच सकता है। तो, तो फ्रेंड, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, इस video में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप Driving licence ऑनलाइन करते समय अगर आप पेमेंट करते हैं और पेमेंट आपका फेल हो जाता है या अगर यहाँ पे एक्सेस डिनाइड लिख देता है और आपके बैंक अकाउंट से पैसे कट जाते हैं और फिर दोबारा वापस नहीं आते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगता है। मतलब यहाँ पे फिर से आप सर्च करते हैं, आप अपना पेमेंट वहाँ पे लेने की कोशिश करते हैं या क्या हो गया क्या नहीं हो गया, यहाँ पे बहुत सारा आप परेशान हो जाते हैं। तो फ्रेंड, एक्सेस डिनाइड लिख देता है तो आपको कम से कम दस से बीस मिनट तक वेट कर लेना होगा। दस से बीस मिनट वेट करने के बाद फ्रेंड, मेरा भी इसी तरह से शो हो रहा था, दस से बीस मिनट मैंने इंतजार किया। बीस मिनट के बाद फिर से मैं आया और यहाँ पर आने के बाद फिर से मैं अपना परिवहन का वेबसाइट ओपन किया। परिवहन की वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं, मेरा है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश को मैंने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ड्राइवर या लर्नर लाइसेंस, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको अपना स्टेट यहाँ पे पहले सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं स्किप, स्किप पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं लिख रहा है चेक पेमेंट स्टेटस, तो आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डाल देना होगा। जो भी आप पेमेंट करने से पहले आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलता है, उस एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पे डाल दीजिएगा और डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा जिसका भी ऑनलाइन आप कर रहे थे उसका डेट ऑफ बर्थ डाल के और यहाँ पे जो कैप्चा है कैप्चा डाल के वेरीफाई पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं वेरीफाई पर क्लिक कर दे रहा हूँ। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट पेड और यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आपका आ जाएगा। स्टेटस में यहाँ पे देख सकते हैं पेंडिंग लिखा है और टोटल पेड यहाँ पे एक हज़ार रुपये हमारे पैसे कटेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं रेफरेंस नंबर भी यहाँ पे आ चुका है। तो आपको सेलेक्ट पेड पर आपको सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं please wait, don't press back या रिफ्रेश, तो आपको कुछ भी क्लिक नहीं करना है। यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा।
और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा, बैंक रिफ्रेश और रिमार्क यहाँ पे कंप्लीटेड सक्सेसफुली यहाँ पे आ चुका है। देख सकते हैं स्टेटस में वहाँ पे पेंडिंग शो कर रहा था, अब यहाँ पे सक्सेस लिख रहा है। उसके बाद यहाँ पर हमें प्रिंट को रिसिप्ट है उसको प्रिंट करना है, तो click here for print receipt पर क्लिक कर दे रहा हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। फिर से आपको सेलेक्ट कर लेना होगा और यहाँ पर जो कैप्चा दिया है कैप्चा डाल के प्रिंट रिसिप्ट पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर मैं सब कुछ डाल के प्रिंट रिसिप्ट पर क्लिक कर दे रहा हूँ। प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि रसीद आ चुकी है और इसे आप प्रिंट करके रख सकते हैं। कुछ इस तरह से आप रिसिप्ट को प्रिंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आपका भी एक्सेस डिनाइड लिख रहा है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। 15 से 20 मिनट में आपका यहाँ पे जो स्टेटस है वो सक्सेस हो जाएगा और इसी तरह से आपको करना होगा। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।